हेलो दोस्तों तो चलिए पिधान मंत्रियों की इस कड़ी में हम देखते हैं चंद सेखर सिंग की वायोगराफी या जीवनी बहुत कम भारतिय राजनेता देश की समस्याओं को समझ पाते हैं उसी के लिए समाधान खोजने में सफल हो पाते हैं फो भारत कर देखते हैं पिदान मंति क्याने में अगुक्त क reicht के सब्कुरी और ब्रेत देखता है क्या आजयुक दोर से गुजर रही थी उस बक्त ऐसे लीडर की जरूरत थी जो निजी स्वास से उपर उठकर राष्ठित में कार करें चंद सेकर ने इस परिष्टियों परिष्टितियों में एक अच्छी राजनीती देश को दियो एक छोटी अवदी के लिए कारकाल में होने के कि बाप जीद भी पूर्ण था राजनितिक मत्त के साथ नितत्त के गुड़ों को प्रिदर्शन प्रिदर्शित करती है थे कि अ कि अ अ चंद सेखर जी का फ्यारम में जीवन देखते हैं इनका पूरा नाम था चंद सेखर सी इनके जनम इस्थान की बात करने जनम एक जुलाई निससाथ ताइस जनम इस्थान था इब्राहीम इब्राहीम पट्टी उत्तरफिदेश इनकी मित्ति वी आठ जुलाई 2007 को दिल जिने इनकी राजनिती पायटी थी समाजवादी जनता पायटी ठीब चंद सेखर जी का जनम एक जुलाई निससाथ ताइस को उत्तरफिदेश के ग्राम इब्राहीम पट्टी में हुआ चंद सेखर एक किर्शक राजपूत परिवार में जनम थे साथ इसलिए अपने देश से नेस्वार्थ भाव से जुड़े हुए थी इनको अध्यन में विस राजनीती में राजनीती में चात्त जीवन से दिल्चवी स्वी थी उस वक्त देश प्रहम ही एक जीवन था हर व्यक्ति वसंती चोला पहने अपने देश प्रहम में लिप्त होता था चंद सेकर जी वासा सेली अनुफम एबं तीव थी उसमें इतनी सच्चाई और दिर्थ चाता थी कि कोई उनकी बात काट नहीं सकता है पक्चो या विपक्चो वो सभी के लिए सम्मान नीये एवं सभी को मार्ग दर्सन देते थे ते क्योंकि इन में निजी स्वार्त का बाव था ही नहीं चंद सेकर जी युवाओं के लिए पेड़ा के पितिवें रहे इनोंने युवाओं को जगाने का भर पूर फेजास कि उनका मानना था कि युवा को सकती मानने वाला ही देश को एक स्वस्ट पेड़िती की तरफ बढ़ाता है कि उसमें स्वरहित के वजाए राष्ट कल्याण का भाव होता है चंद सेकर जी का राजनितिक सफ़र देखते हैं तो चंद सेकर जी राजनितिक जीवन एक स्वक्ष दरपन की तरह रहा है सरफ इत्म वे समाजबादी आंदलोनों से जुड़े इनोंने पिछले वर्वों के लोगों के लिए बहुत कार किये उस वक्ते एहम मुद्दा दर्मों की भावना का भी ज्यान रखा एहम समझा ताही किसी तरह की हिंसा का मुख न देखना पड़े उने चंद सेकर जी बलिया जिले के समाजबादी दल के सचेब बने उसके बाद राजिस्तर सचेब बनाए गये राश्टी इस तर पर राजनीती में आगमन उत्तर प्तिदेश राजसभा में प्रवेश करने के बाद हुगा 1962 में चंद सेकर जी को प्रिज्या समाजबादी पार्टी के द्वारा राजसभा का टिकेट मिल गया यहां से इनोनर रुष्च राजनीती का आरम किया अयम मुद्दों का आवाज बुलंद करना चंद सेकर जी के ब्यक्तित में सामिलता इनकी दमदार आवाज विवाग बोलने की आदत काफी प्रुहासाली थी लोग इनके आंगे आवाज नहीं उठा पाते थी 1975 में अपातकल के दोरान इंद्रा गांदी ने कई राजनेताओं को जेल बेजा उनमें चंद सेकर जी का नाम भी सामिलता 1977 में उत्तरफिदेश के वलिया से चंद सेकर को लोकसवा की सीट मिल गई इसके बाद बेजंता दल की अध्यक्ष बन गए उन्होंने दच्छेंड करन्या कुमारी से दिल्ली के राजगाट तक हुई पदयात्रा जिसे बारत में भारत यात्रा भी कहा जाता है उसमें हिस्सेदारी की 4260 क्लियोमीटर की पदयात्रा को 6 जनवरी 1983 से सुनूब कर 25 जून 1983 को समाप्त किया भारत यात्रा का मुख देश गरामीड छेत्रों की समस्याओं पर पिकाथ डालना वो सामाजिक आसमानताओं और पिछलित जातिवात की आसमानताओं को दूर करना था पिदान मंत्री चंदसेकर के काल काल की बात करें है तो नमंबर 1990 में राश्तिय सरकार राश्तिय मूर्चा सरकार के पतन के बात राजीब गांदी की मदद से चंदसेकर जी को 10 नमंबर 1990 को पिदान मंत्री बना दिया गया, लेकिन कुछ сама event ही बीपी सिंह ने जनताध से अलग समाजवाधी पार्टी बना ली जिसके बाद चंदसेकर को बीजीपी के द्वारा बहुमत मिला ये बाद राजीब गांदी को अच्छी नहीं लेगी उन्होंने कुछ समाए बाद चंदसेकर की सरकार से बहुमत बापस ले लिया जिसके साथ मार्च 1991 में चंदसेकर ज जरिये उजागर किया उस वक्त बिचारों को कि अभीविक्ती समान तक पत्ति पत्त काओं के जरिये की जाती थी यह एक बहुत प्रभावी तरीका होता था इस पिकार चंदसेकर जी ने अपने बिचारों को ये खुडान दी राजनीती एवं समाज से जुड़े मुद्दो को उन्होंने इसी तरह सब के सामने रखा उसकी सैली इतनी तीव थी कि उनका विरोध करने का समर्द किसी के पास नहीं था उन्होंने यंग इंडिया नामक समाचार पत्त का संपादन किया इनके समाचार पत्तों में यह जनता को जगाने वाली सैली को अपनाते थे यह वह निस्पक्च नेता थे जिन्होंने कलम को अपना हतियार बनाया और ग्रांती का आहान किया अपातकाल के दोरान इन्हें भी जेल जाना पड़ा जहां नहीं अपने विचारों आप बीती को एक डायरी संगेत किया जो बाद में मेरी जेल के नाम से पिकासित भी डायर मिक्स और चेंज नामक पुष्टिका की रचेता भी थे जिसमें इनके विचार यंग इंडिया के इनके अनुगाओं को पिकासित किया गया इनके लेकन में एक पिवाओ पिकार का पिवाओ होता था जो पाठक को सुरूं से अंत तक बांदे रखता था बहुत बगत बात भारत को एक इमामदार और करवमान हाथों में ने समाला था उनकी इनी गुड़ों के कारण वो निस्पक्च भाओ से त्रेम पाते भी थे पिधानमंत्री पदसे हटने के बाद भी पड़ोड सी में अपने आस्रम में रहे इन्शे इनकी पार्टी के अलावा विपक्चित भी सलाय करते चंद सेकर जी की मित्वी वी वाद करें तो चंद सेकर जी को वोन मेरो कैंसर था तबीयत खराब के चलते साथ तीन माई 2007 को अस्पताल में भरती हो गए आठ जुलाई 2007 को दिल्ली में नोने अन्तिम सासली उस बक्त वे फिलाजमा कैंसर से ग्रिश्टित थे उनकी उम में 50 स साल थी हुँ हाँ कि हुए हुए तो अब को हुए तो उननीं सोड पंचाव में चंद सेकर जी कोदकृष्ट सांसर्प के प्रोषकार से शमानित किया गया इस प्रोषकार की सुरूबाद इसी वास से हुई थी जंद सेकर पहले ऐसे वेक्तिते जिनेंश सम्मान पुरास हु इस तो च्पत्पा आसीन ब्यक्ति सामानों तक कई तरह के सुखों का सुखीन होता है पर चंद से कर सींग बहुत नियंतित ब्यक्ति थे अपने कर्मों येवं सौभाव के कारण ये सदेव इसमडियें रहते हैं तो याद रखिए उत्किष्ट संसत पुरुसकार पहला इनी को मिला थो